हेलो दोस्तों, मैं हूं कमल और आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Diwan kitchen equipment में। आज मैं आपके सामने लेके आया हूं automatic vegetable cutting machine. तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे vegetable cutting machine को कैसे यूज करते हैं और किस किस तरह का वो कटिंग करता है, वो सारी जानकारी हम आपको आज दिखाएंगे और समझाएंगे। तो सबसे पहले ये हमने उसमें डाई लगाया है, ये डाई है क्यूब कटिंग का, 25 एम एम का क्यूब कटिंग का डाई है। उसमें ना दो स्लाइजर लगता है, नीचे क्यूब कटिंग का डाई लगेगा, ऊपर सिंगल स्लाइजर लगेगा और ये ऊपर उसका बड़ा वाला हॉपर है, उसको अच्छे से फिट कर देना है। और फिट करने के बाद उसको हम स्विच ऑन करेंगे तो मशीन स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही मशीन स्टार्ट होता है, जो भी सब्जी आपको काटना है, जैसे पोटैटो है, प्याज है, बैंगन है, जिसका भी आपको क्यूब कटिंग करना है, ऊपर से आपको हॉपर में ऐड करना है। तो सबसे पहले हम पोटैटो काटेंगे। तो हमने पोटैटो जैसे ही हॉपर में ऐड किए, तुरंत ही पूरा पोटैटो कट के बाहर नीचे आ गया है। तो देख सकते हो कितनी स्पीड में इसका वर्क है। एक घंटे में करीबन 1500 से 2000 किलो तक मटेरियल काट देता है। ये क्यूब कटिंग है, एकदम बढ़िया तरीके से क्यूब कटिंग होकर कंप्लीट रेडी है। इसके बाद हम बैंगन काटेंगे। ये है बैंगन। बैंगन का कटिंग के लिए हमने ऊपर का डाई चेंज कर दिया है। उसका ऊपर का डाई जो सिंगल स्लाइजर था वो सेवन एम एम का कर दिया है। तो जैसे ही पोटैटो काटा वैसे ही सेम बैंगन का भी कटिंग हो जाएगा। ऊपर से सिर्फ ऐड करना है और एकदम बढ़िया स्पीड में एक घंटे में 1500 से 2000 किलो आपको बैंगन का भी कटिंग मिल जाएगा। देख सकते हो आप, इसका साइज़ का साइज है, छोटा क्यूब कटिंग हो गया है। इसके बाद हम ये ऑनियन का राउंड स्लाइस करेंगे। ऑनियन का राउंड स्लाइस करने के लिए ऊपर जो स्लाइजर है वो डबल लगेगा और जिसका भी बेरिस्ते का काम है उसके लिए बहुत बढ़िया मशीन है। एक घंटे में करीबन या 2000 से लेकर 3000 किलो तक प्याज को काट देगी। बल्क में जिसको भी प्याज काटना है वो सबके लिए बहुत बढ़िया मशीन है। ऊपर से जितनी स्पीड के आप प्याज डालोगे उतनी स्पीड से आपको कटिंग होकर नीचे आपको मिलेगा। उसके बाद हमने उसका ऊपर का हॉपर चेंज कर दिया है, दूसरा वाला हॉपर लगाया है जिसमें हम ककड़ी का राउंड स्लाइस करेंगे। इस तरह से आप दोस्तों जो भी वेजिटेबल का कटिंग करना है सारे वेजिटेबल आप कट कर सकते हो वन बाय वन, अलग अलग डाई लगा के। जैसा कटिंग करना है वैसा डाई लगा सकते हैं और वैसा ही कटिंग आप कर सकते हो। इस मशीन को आप होटल, कैटरिंग, जहाँ भी बड़ी बल्क में आपको सब्जी काटना है वो हर जगह पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। अलग अलग तरीके से अलग अलग शेप में वेजिटेबल आप पूरे काट सकते हो। जैसा कटिंग चाहिए वैसा डाई लगा के आपको उसका कटिंग मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखने के लिए thank you, thank you so much दोस्तों।